रुकरेंगे अगली ख़बर का और आपको अब हम दिखाते हैं क्योंकि उत्तर प्रदेश में जुनावी बिगुल एक तरह से बच चुका है क्योंकि आज उत्तर प्रदेश में एक तरफ प्रबुद्ध समेलन में माया वती पहुंची तो दूसरे तरफ दौरा हुआ AIMIM अध विधान सबाम चुनाओं में सन 2007 की तरह अपने पून बहुमत की सरकार बनाने से कोई भी ताकत रोक नहीं सकती है ये खुल कर कहने लगे हैं कि इन सभी पाट्यों की सरकारों मिक्की तुल्ना में बीएसपी का शाशनकाल हर मामले में वे हर स्तर पर कई गुना बहतर रहा है तो चुनाओं की डगड़ पर महराष्ट बिहार और बंगाल के बाद अब ओवेसी की सियासी गाड़ी यूपी पहुँच चुकी है यूपी में मुस्लिम वोट बैंक में सेंद लगाने के लिए अस्दूदीन ओवेसी लखनों पहुँच गए तीन दिन के मिशिन यूपी की शुरुआत ओवेसी आयोध्या से कर रहे हैं आयोध्या रवानगी से पहले लखनों में ओवेसी ने कहा कि यूपी में मुसल्मानों का हक दिलाने में आया हूँ आयोध्या लिखा है उसमें हमारे शौकत साब पीछे कड़ें प्रज़न आयोध्या लिखा है ने ने अरे क्यों आरे भाई पार्लिमेंट कॉंसेंसी मयोध्या आता है नहीं आता है ना क्यों नहीं मानेंगे हम ये चाहते हैं कि उत्तर परदेश में जैसा कि हर समाज, हर ब्रादरी की एक पोलिटिकल लीडरशिप है उनकी एक पहचान है, उनकी एक शनाफ्त है उसी तरह इंशाल है ये जो मौसूफ का आप नाम लिए ये सिर्फ इस तरह की बाते करते हैं जब मुझफर नगर का कांड हुआ भारत की आजादी के बाद पचास हजार से ज्यादा लोग बेघर हो गए उस वक्त तो इनकी जबान बन थी गुंगे बने वे थे उस वक्त उनको उस मस्जिद या अद्मियाई जो आज मुझफर नगर वीरान हो चुकी है हमारे उत्रपरदेश के प्रेजिडेंट जनाब शौकत साहब ने पहले ही आप लोगों को बताया है कि हम लोग आने वाले विधान सभा में सो सीट पर लड़ने की पूरी तैयारी कर रहे हमा हम हम उनके साथ हैं और एक पिछले बार टीवी कौंकले वहा था नहीं लखनों में हमारे उनसे बात चीद भी हुए और इन्शाला सेप्टमबर हमारे दुबारा उनसे मुलाखात होगी ने अभी तो परस्ताओ कहां दिये हम आप लोगों ने सुने हम आपने उनसे पूछा था कि क्या आप इनसे हैं या हमने का तयार हैं आप पूछें उनसे वो तयार हैं नहीं अब लैला की दुश्मनी में तो खर्ट हैं ना पूरे मजनूर तो इनको लगता है कि सब्पा को या जो भी बीस पिए अगर एक ऐसा हमको अंटचबल बना चाती है तो हमको को इतराज नहीं है परेशानी इ या उननीस परसंट मुसल्मान और आप मभी कॉंबिनेशन की बात करते हैं आप गयारा परसंट और practice और उन्नीस परसंट ङुलामी आपकी करते रहे आपकी जैजाएकार करते रहे आपको मुख्यार हमनत्री बनाए, आपको ओर्टे और आप इस्सेदारी की जब बात होती ह तो बात ही नहीं करते है उत्तर पर्देश में 37% जो बीजेपी के मिलेज हैं उनके खिलाफ करिमिनल चार्जज हैं बीजेपी में जो 116 MP है उनके खिलाफ करिमिनल चार्जज हैं कि जिस किसी पॉलिटिशन का नाम प्रग्या होगा, अजे होगा, कुल्दीफ होगा, संगीत होगा, सुरेश होगा, कपिल होगा, वो लोग प्रियनेता होगा, और जिसका नाम अतीख होगा, जिसका नाम शहाब होगा, जिसका नाम मुक्तार होगा, वो बाबूली हो जाएगा ये ये रियालिटी है इसको आप आप इंकार नहीं कर सकते और अगर अतीख एमद मुझफर नगर कांड से पहले अगर कोई प्रोवकेटिव स्पीज देते और कुरकपूर में कोई और भाषन दे देते और उसके बाद गबर हो जाती की, तो हो सकता, या फिर उनका उस समाध से तालुक होता जिसके पास सता है, तो यखिनन उनके खिलाद भी केस्स विड्रा हो जाते ku हम लटेंगे अलक्षन, हमaving किसी के गुलान नहीं है कि उनको जिताएंगे हम भूल 7 साल से सबको जिताए, हम जीतेगे इंशाललां उतर प्रदेश का मुसल्मान जीतेगा कब तक, कब तक, कब तक हम इनकों खंदों बिठाकर कभी अपना बेटा बनाकर, कभी अपना भाईया बनाकर कभी अपना नेता बनाकर कब तक इननों की जिताते रहेंगे हम क्या कोई खायदी है अब हम वोर्ट डालेंगे, हम जीतेंगे, जी सम्मिधान में उनको जाज़त है और इसमें पेट में दरद क्यों हो रहा है उत्तरप्रदेश के चिनावी समर में सियासी दलों के नज़र ब्राह्मन वोर्ट बैंक पटिकी हुई है लंबे वक्त से सत्ता से दूर रही बीएसपी भी इन्हें के सहारे सत्ता पर काबिस होने के लिए प्रबुद समेलन कर रही है समेलन में मायवदी ने दावा किया कि प्रबुद वर्ग की मदद से ही इस बार बीएसपी की सरकार बनेगी और इस सरकार में ब्राह्मन खुश रहेंगे पर बुद्ध वर्ग में से अपने ब्राह्मन समाज के लोगों को भी दलितों की तरह कभी भी ना गुमरा होने वाला तथा नहीं किसी के भैकावे में वे परलोवन आदी में भी आने वाला समाज बनाने का हर संभव पूरा पूरा प्रयास किया है और जदी वाश्तम में ऐसा संभव हो जाता है तो फिर हमारी पार्टी को यह अगामी विधान सवाम चुनाओं में संदो हजार साथ की तरह अपने पूर्ण भहुमत के सरकार बनाने से कोई भी ताकत रोख नहीं सकती है पार्टी के मंडल वे विधान सवास्तर पर बनाए गए सभी पदादिकारियों को शहरों वे गावों आदी में जाकर अपने ब्रामन समाज को युद्ध स्तर पर बीएस्पी में जोड़ना है अर्थात अभी ने भी हर स्तर पर पार्टी को सयोग दे कर फिर से यहां सन दो हजार साथ की तरह ही बीएस्पी की पूर्ण भहुमत की सरकार बनाना है इसके साथ ही अब इनको दूसरे चरण के तहर परतेग विधान सबा के शहरों कस्वों वे गावों आदी में जाकर पहले अपने विसेश कर ब्रामन समाज के कम से कम एक हजार सक्रे कारे करता तियार करना है परतेग विधान सबा हमें तथा इन्हें बीएस्पी का सदश से भी जरूर बनाना है साथ ही इनकी सूची भी तियार करनी है और सबसे पहले इनको रिजर्व सीटों पर ये कारे करना है झाल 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 झाल